हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ भुंजन मेरे स्किचन में आपका स्वागत है आज मैं बनाऊंगी उड़त की दाल का करहल कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे पास सबजी नहीं होती है अगर में अविलेबिल तो यह समझ में नहीं आता है कि आज क्या खाना बनाएं तो उस समय के लिए सबजी यह सारी सबजीयां बहुत अच्छी रहती है या कभी टेस्टेंज करने का मन करता है जड्पड की लगता है जल्दी से खाना बने और अच्छा बने तो उ靡् verd कराना बताओंडूंगी इसको बस दाल भीगने में जो समय कि यहां पर मैंने 10 कटोरे चिल्के वाली दाल ली है इसकी जगें 4 गंटे भिगो करके यह देखिए धोलिया है धोकर के मैंने स्टार में डाल लूँगी मसाले के लिए मैंने लैस्न अधरक और घरे वाले लाग मीर्चे को पीश लिया है, यह उसका पेस्ट है, आप मीर्चे को अपने टेस्ट के हसाफ से डालें, भीचो नाल विलकुल महीन पीश गई है इसमें मैंने दो घरे मीर्चे काट करके महीन यह डाल दियें आदा चमच गरम मसाला, आदा चमच से थोड़ा का मीट मसाला और एक चमच टेस्ट के एसाब से नमक, यह छोटा चमच नमक है, इसमें आप हरा धनिया भी उपर से डालना चाहें तो वो भी डाल सकती है और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं काहें मैं ने चाहा दी थी, इसमें बड़े चमच आप डाल दिया जल गोल ग्या है इसमें 7-8 चमच मेथि दाने डाल दिया जैसे मेथि के दाने चटखने लगें आप इसमें जो बेहने भी लासम नद्रक का पेस्ट दीचा था मैंने दो चमच लैसो नगर का पेस्ट राल दिया अच्छे से मिक्स कर दिए देखे लैसो नगर घुन गया है इसे मैंने ये कुटी लाल मिंच यादी चमच डाल दिये और एक चमच ये मीट मसाला पौडर देखे मसाला भूं जया है इसमें तेल छोड़ जया है बहुत सिंपिल सी सब्जी बनती है और बहुत टेस्टी बनती है आई जैसे मसाला पूं जया है इसमें आप रस्यवाला पाणी यह डाल मैंने एक टोड़आ भर की पानी डाल दिया है है और इसमें और पॉलेम देज कर दिजिए र воды दिगेशिए टेस्ट के इसाब से इसिए साब से पहले थोड़ा कम नमग डाली मैंने आदा समझ डाला है और इसको ढख करके बॉयल आने दीजिए इसमें इच्छा सा बॉयल आ गया है फ्लेम तेज करिए अगर आपको पानी कम लगता है तो इसमें आप पानी और बढ़ा दीजिए इसके से सारी बॉल डाल दीजिए अगर आपको दाल ज्यादा लगती है तो आप दाल थोड़ी कम कर सकती है इसमें इसमें देखिए पकॉड़ी डालने मैंने इसके सारी पकॉड़ी डाल दी जितनी दाल मैंने पीसी थी दो पकॉड़ी बरके दाल मैंने इसमें रोप लिए और इसमें थोड़ा पानी मिला कर कि जितना पानी इसमें कम लग रहा है इसको मिक्स करके अच्छे से इसको भी उसी सब्जी में ही डाल देंगे जिससे सब्जी अच्छे से गाड़ी हो जाएगी और टेस्ट बहुत अच्छा आएगा सब्जी का यह देखें इसमें डाल दीजे कि अच्छे से चला दी पानी थोड़ा और पड़ेगा इसमें अभी पानी की क्वांटीटिटी आप अपने हिसाब से रखें आपको लगता है गाड़ी हो चैन Shaktie покуп नेदेगे FUCK षब गया है इंशे कि दौन की यह गौल यह बोर्ड बीचों कोफ़ जाती हैं कुछ पख जाती हैं're कि कफें ग्रेवी की नीगाडि हो जाती इस तरीके से कि दाल पक गई है इसको मैंने करीब 10-12 मिनट मीडियम फ्लेम पे पकाया है दाल अच्छे से पक चुकी है मेरी सब्जी बन करके त्यार हो गई है अब में गैस की फ्लेम बन कर देती हूं और 2-3 मिन तक इसको कवर करके सर्व करती हूं तो देखें फ्रेंट्स कितना अच्छा है यह उरत का डाल का क्रैल बन करके त्यार हो गया है यह ।कस पना ground और देखें कितनी सारी सब्जी बन करके त्यार हो गई इसको आप रोटी के साथ खाई या चावल के साथ बहुत टेस्टी लगता है मेरे वीडियो को आप आगे सागे शेयर बिल्कुल करना मत भूलिए अगर आपको मेरे रेसिपीज पसंद आती हो तो और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करिए और मेरे वीडियो को लाइक करना न भूलिए तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू बाई